हेलो मेरे दोस्तों दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आपको नहीं पता वो मैं आपको डिस्कस करूंगा, मैं आपसे डिस्कस करूंगा। स्टूडेंट जब फाउंडेशन में होते हैं, इंटर में आते हैं, जब फाइनल में पहुंच जाते हैं और जब फाइनल में पहुंच जाते हैं तब जाकर उनको पता चलता है कि ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट बहुत है कि अगर आप सीएमए के साथ बीकॉम या बीबीए कर रहे हो, ये चीज़ अगर आपको मैं पहले बता दूं तो आपको एक अच्छा हो जाएगा। देखो सीएमए बनने के बाद दोस्तों आपका कैंपस प्लेसमेंट होता है। जब आप सीएमए क्लियर कर जाओगे तो आपका एक कैंपस प्लेसमेंट होता है। What is the meaning of campus placement? Campus placement का मतलब है इंस्टीट्यूट कैंपस प्लेसमेंट रखवाता है। इसका मतलब ये है कि बड़ी-बड़ी कंपनीज, चाहे वो गवर्नमेंट कंपनी हो, चाहे मल्टीनेशनल कंपनी हो, चाहे डोमेस्टिक कंपनी हो, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज आती है इंस्टीट्यूट पे और वो स्टूडेंट को हायर करके ले जाती है। That's called campus placement. दोस्तों जब कैंपस प्लेसमेंट होता है ना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, पूरी वीडियो देखें, आपके फ्यूचर के लिए ही है। जब कैंपस प्लेसमेंट होता है तो वहां पर बहुत सारी कंपनीज का ना रिक्वायरमेंट होता है, मिनिमम रिक्वायरमेंट होता है। जैसे कि जैसे कि मैं आपको बताता हूं, उससे पहले डीपली जाकर पहले मैं बताऊं कि अगर आप सीएमए के साथ बीकॉम कर रहे हैं या बीबीए कर रहे हैं, बात है कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री कर रहे हैं, तो कम से कम बीकॉम के अंदर आप अच्छे मार्क्स लेकर आए। अच्छे मार्क्स मतलब कम से कम बीकॉम के अंदर आपका जो तीनों साल का, तीनों ईयर का जो Criteria होगा वो 60% होना चाहिए। Criteria इन द सेंस मतलब तीनों साल का जो मिनिमम परसेंटेज बनना चाहिए, aggregate percentage of third year, first year, second year, third year. पहले साल में 60% आई, दूसरे साल में 50 आई, तीसरे साल में 40 आई, तो तीनों साल का एवरेज देखा जाएगा। मान लो पहले साल में आपके 60% आ गई, दूसरे साल में आपके पास आ गई 55% और तीसरे साल में आपके पास आ गई 65%। इन तीनों का देखा जाएगा एवरेज। जब ये तीनों का एवरेज निकालेंगे तो sixty five, sixty plus sixty five plus fifty five divide by three, ये आ गया 60%। तो 60% आया। तो अगर आपका मिनिमम मिनिमम जो परसेंटेज है वो 60% है, तो आपको एक बहुत बेनिफिट मिलने वाला है आगे जाकर। जिस स्टूडेंट, देखो स्टूडेंट क्या करते हैं, बीकॉम करने लग जाते हैं, एसओएल से करते हैं, या फिर बहुत सी ओपन यूनिवर्सिटी या रेगुलर कॉलेज से भी करते हैं, ठीक है, या बीबीए करते हैं, बीबीए भी एक ग्रेजुएशन डिग्री है, बीकॉम बीबीए को भी मर्जी करो। अब मेनली जो स्टूडेंट होता है वो बीकॉम प्रोग्राम या बीकॉम ऑनर्स करते हैं। यहाँ पर मैं कॉलेज की बात नहीं कर रहा, आप कॉलेज से कर रहे हो चाहे आप ओपन से कर रहे हो, बात एक ही है। यहाँ पर वो एक ही वैल्यू रखते हैं, चाहे आप कॉलेज से करो चाहे ओपन से करो, वैल्यू एक ही होती है, अलग से कोई वैल्यू नहीं होती। वहां कहीं लिखा नहीं होता कि आपने ओपन से करा या कॉलेज से करा हुआ है। यहाँ पर मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं दोस्तों, जब आप बीकॉम कर रहे हो तो बीकॉम में आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात यह ध्यान रखनी है कि आपका मिनिमम 60% आए। सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए जब आप सीएमए बन जाओगे तो सीएमए बनने के बाद जो कैंपस होगा आपका, तो कैंपस प्लेसमेंट जब होगा तो कंपनीज की मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है कि हम उस स्टूडेंट का इंटरव्यू लेंगे जिस स्टूडेंट के मिनिमम 60% हो बीकॉम के अंदर, बीकॉम के अंदर मिनिमम 60% हो और सीएमए क्लियर करा हो, फर्स्ट टाइम वाला नहीं होता, सीएमए क्लियर करा हो और बीकॉम में मिनिमम 60% है। मैं फिर दोबारा कहता हूं, बहुत सारी कंपनी की, सारी कंपनी नहीं, बहुत सारी मेजर कंपनी, मान लो अगर कंपनी, मान लो हमारे कैंपस प्लेसमेंट में अगर 50 कंपनी आई मान लो अगर कैंपस प्लेसमेंट में पचास कंपनी आई जो बच्चों को हायर करके ले जाएगी, सीएमए को हायर करके ले जाएगी, तो पचास कंपनी में से पैंतीस कंपनी का Criteria यही होगा कि पैंतीस कंपनी का Criteria यही होगा कि बीकॉम में एटलीस्ट कम से कम साठ परसेंट नंबर आए और सीएमए को क्लियर हो, सीएमए क्लियर हो, पहले पहले टर्म में, दूसरे टर्म में, तीसरा या आठ लग गए हो, वो फर्क नहीं पड़ता, सीएमए क्लियर होना चाहिए और कम से कम बीकॉम में साठ परसेंट आनी चाहिए। अच्छा, और बाकी बची हुई पंद्रह कंपनी का Criteria ये होता है कि वो छोटी कंपनीज होती है, बड़ी कंपनी का Criteria यही होता है मिनिमम साठ परसेंट का। जब आगे जाकर आप ट्रेनिंग करोगे ना तो लोग आपको खुद ही बताएंगे, जैसे हमने करी थी हमें भी पता चला कि यार ये तो बड़ा दिक्कत है, जो कैंपस करके आ गए हैं तो हमने उससे पूछा, उनसे पूछा कि भाई अगर आप कैंपस करके आए तो क्या, तो उन्होंने बताया कि भाई बीकॉम में साठ परसेंट लाना बहुत जरूरी है। जो कैंपस जो सीएमए बन गए मैं उनसे डिस्कशन कर रहा हूँ, जो सीएमए बन गए, जो कैंपस देकर आए हुए, मैं उनसे डिस्कशन करा और मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या है बीकॉम के अंदर मिनिमम Criteria क्या है, साठ परसेंट कम से कम होनी चाहिए, नहीं तो आधी कंपनी का रिक्वायरमेंट यही होता है, आधी से ज्यादा। तो मान लो अगर आ, आपके पास पचास कंपनी अगर इंटरव्यू लेना आ रही है, स्टूडेंट को हायर कर रही है, तो पंद्रह कंपनी का Criteria होगा सीएमए क्लियर करो या बीकॉम में पचास या फिर इतना आना चाहिए। पर मेजर कंपनी का Criteria यही होता है दोस्तों, मेजर कंपनी मेजर कंपनी जो बड़ी बड़ी कंपनी होती है जो आपको अच्छा पैसा पैकेज देगी, उनका Criteria यही होगा कि बीकॉम के अंदर कम से कम साठ परसेंट होनी चाहिए, चाहे वो बीकॉम ऑनर्स हो, चाहे वो बीकॉम प्रोग्राम हो, चाहे वो बीबीए हो, कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री के अंदर आपके पास मिनिमम Criteria साठ परसेंट का होना चाहिए और सीएमए क्लियर होनी चाहिए, तभी आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो। मतलब ये एलिजिबिलिटी Criteria है मेजर कंपनी की। आप किसी से भी पूछ लेना, जो भी कैंपस में होता है उनसे पूछ के डिस्कस कर सकते हैं कि बहुत सारी कंपनीज का Criteria मिनिमम ये होता है कि बीकॉम में साठ परसेंट और सीएमए क्लियर होना चाहिए। मैं हर कंपनी की बात नहीं कर रहा, मैं मेजर कंपनी की बात कर रहा हूँ। बहुत सारी कंपनी जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है उनका यही Criteria होता है। एमएनसी का ये Criteria रहता है, पीएसयू का ये Criteria रहता है। तो सोचो अगर आपकी बीकॉम में फिफ्टी नाइन परसेंट है तो आप थर्टी फाइव कंपनीज में इंटरव्यू दे ही नहीं पाओगे, तो आपके पास ऑप्शन कम रह गए। सुनने की बात है, पचास कंपनी है आपकी, अगर बीकॉम के अंदर मान लेते हैं पचपन परसेंट है तो थर्टी फाइव कंट्री में कंपनीज के अंदर तो एलिजिबल ही नहीं हो। जब एलिजिबल हो पाओगे तभी तो इंटरव्यू दे पाओगे। वो अलग बात है कि इंटरव्यू में सेलेक्ट हो पाओगे नहीं पाएगा, पहले एलिजिबिलिटी Criteria तो पूरा होना चाहिए। इसलिए स्टूडेंट मैं आपको ये सभी बातें पहले इसलिए बता रहा हूं कि अभी आपकी बीकॉम चल रही होगी, अभी आपकी बीकॉम चल रही होगी, तो यहां पर ऐसा नहीं कहूंगा कि बीकॉम में आपका कैंपस नहीं होगा, ये पंद्रह कंपनी आपको नहीं ले जाएगी, ऐसा नहीं होगा। मान लो आपका कैंपस नहीं होता तो आप फर्दर जॉब भी ढूंढ सकते हैं, उसमें थोड़ा टाइम लगता है पर आपको मिल जाएगी और अच्छा खासा पैसे भी मिल जाएंगे, आपको सैलरी भी मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। बट ये है जो कैंपस होता है तो उसके अंदर क्या होता है, कैंपस के अंदर हम जब कैंपस में बैठते हैं तो हमारे पास नो एक्सपीरियंस होता है, ट्रेनिंग पीरियड को एक्सपीरियंस काउंट नहीं किया जाता, तो एक्सपीरियंस नहीं होता, इस वजह से कैंपस में विदाउट एक्सपीरियंस नो एक्सपीरियंस हमें जॉब मिल जाती है। कैंपस का बेनिफिट ये होता है, विदाउट एनी एक्सपीरियंस हमें जॉब मिल जाती है और अच्छा खासा पैकेज मिल जाता है, पांच लाख छह लाख तक का भी, ढाई लाख तीन लाख चार लाख, वो अलग अलग कंपनी का अलग अलग पैकेज होता है। बड़ी कंपनी अच्छा पैकेज देती है, छोटी कंपनी कम पैकेज देती है, वो वाला होता है।
मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आपकी बीकॉम चल रही है और आपको अगर ये चीज नहीं पता तो बीकॉम के अंदर 60% लाने की पूरी पूरी कोशिश करें। मैं मेरे साथ जो स्टूडेंट जुड़े हैं मैं उनको बताता रहता हूं। एक वीडियो मैंने यहाँ पर इसलिए डाली है कि एक इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको शेयर करें जरूर, इसको जरूर शेयर करना है दोस्तों आपको हर एक दोस्तों के साथ, अपने जो बीकॉम कर रहे हैं उनको बताइए कि कम से कम 60% Criteria, अगर आप समझा सकते हो तो आप समझाइए, नहीं समझा सकते तो शेयर करिए कि पचास परसेंट कम से कम बीकॉम में 60% लेकर आओ, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज का मिनिमम Criteria ये होता है। जब हम कैंपस देते हैं तो कैंपस के अंदर मान लो हमारे 50% आए तो 35 कंपनी में तो इंटरव्यू दे ही नहीं पाऊंगा, तो 35 कंपनी तो गई। एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं जस्ट, 35 आ सकती है, 50 आ सकती है, 40 आ सकती है, 20 भी आ सकती है कंपनी, वो डिपेंड करता है अलग अलग सेशन, वो अलग अलग अटेम्प्ट में ये कितनी कंपनी कैंपस के अंदर आ रही है। तो अगर 50 कंपनी कैंपस के अंदर आ रही है जस्ट एग्जांपल, तो 35 कंपनी का जो मेजर Criteria होता है वो ये होता है कि बीकॉम में एटलीस्ट 60% और सीएमए में क्लियर कर लो बस ये, और मिनिमम 15 कंपनी का होता है सीएमए क्लियर कर लो, हम ऐसी आपको हायर करेंगे। पर इनकी जो सैलरी पैकेज होता है वो कम होता है, इनका ज्यादा होता है, तो इनका Criteria भी ज्यादा है, एलिजिबल Criteria भी बीकॉम में 60% होना चाहिए। बीकॉम ऑनर्स और प्रोग्राम में मैटर नहीं करता, मैं फिर कह रहा हूँ दोस्तों। यहां पर आप बीकॉम दे रहे हो तो मैं आपको एक बिल्कुल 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 प्योरली ये कहूंगा कि आप बीकॉम को एग्जाम को लाइटली ना ले, सीरियसली करें, क्योंकि अगर आप 3 साल की बीकॉम कर रहे हैं और आपके 60% नहीं बने, तीनों साल का एग्रीगेट 60% नहीं बना, तो आपका कैंपस होना मुश्किल हो सकता है दोस्तों, कैंपस होना मुश्किल हो सकता है। मैं आपको फिर कहूंगा कि जब हम इंटरव्यू देंगे तभी तो सिलेक्शन की बात आएगी, जब इंटरव्यू के लिए एलिजिबल ही नहीं है तो सिलेक्शन कैसे बात है। तो 35 कंपनी तो आपको यूं छोड़ के चली जाएगी। अगर मैं बात कर रहा हूं तो अगर 100 कंपनी है तो 100 कंपनी में 60 से 70% कंपनी का मिनिमम Criteria बीकॉम में 60% रहता है। सारे पीएसयू का Criteria बीकॉम के अंदर 7%, बहुत सारी कंपनीज है, बहुत सारी, तो मिनिमम मैं मेजर बता रहा हूँ, रेशियो रहेगा 70-30, 30% का नहीं होगा, 70% का बीकॉम में 60% होगा। तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं कि अगर आप सीएमए के साथ बीकॉम कर रहे हैं या बीबीए कर रहे हैं, कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री कर रहे हैं, तो उस बीकॉम या बीबीए चाहे ओपन या रेगुलर जो भी कर रहे हैं उसमें कम से कम 60% लाने की कोशिश करें। तीनों सेमेस्टर का एग्रीगेट, तीनों सेमेस्टर के नंबर जोड़ो, उसका एग्रीगेट निकालो परसेंटेज का, और उसमें 60% लाने की कोशिश। अगर आपका 60% आता है तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, आप हर एक कंपनी में इंटरव्यू दे पाओगे। ऐसे ही मैं रेगुलर बेसिस पर campus placement की वीडियो भी लाता रहूंगा, जिससे आपको चीजें पता चले पहले ही। ये चीजें कब पता चलती है, जब हम ट्रेनिंग पीरियड पे जाते हैं, हम उन सारे लोगों से मिलते हैं जो लोग आप, जो लोग कैंपस दे चुके होते हैं। जैसे हम ट्रेनिंग पीरियड में गए तो हमें किसी सीएमए से मिले तो उन्होंने कैंपस दिया, तो हमने पूछा यार कैंपस कैसा होता है, तो वो सारी चीजें मैं ऑलरेडी जान चुका हूं दोस्तों, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। आप भी जानोगे आगे जाकर जब आप ट्रेनिंग करोगे, ठीक है। तो यहां पर जो campus placement है इसका एक इंपॉर्टेंट रोल है दोस्तों। अगर कैंपस में आपको नहीं मिलती, कैंपस में अगर आपको नहीं क्या कहते हैं अगर आप सिलेक्ट नहीं हो पाए तो थोड़ा टाइम लगता है इंटरव्यू, जो हकीकत बात है वो बता रहा हूँ, जो हकीकत है, थोड़ा टाइम लग जाता है जॉब को मिलने में। ऐसा नहीं होता कि आपको जैसे सीएम बने वैसे लाखों रुपए छापे, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब बोलने वाली बातें हैं दोस्तों। मिलते भी है लाखों रुपए, नहीं भी मिलते। कोई सीएमए लाखों में भी कमा रहा है, कोई सीएमए बीस हजारों में भी कमा रहा है, यही फर्क होता है। वो कि eligibility Criteria होता है, बीकॉम के अंदर कितने नंबर है वो भी देखा जाता है, बहुत सारी कंपनी का Criteria होता है। आपको हकीकत बात बता रहा हूँ, आपको मैं ये नहीं कह रहा कि सीएमए कोर्स बेकार है, मैं तो खुद कर रहा हूँ, तो आपको हकीकत बात बता रहा हूँ जो एक्चुअल में है, इसलिए आप पहले से प्रिपेयर होकर चले कि बीकॉम में एटलीस्ट साठ परसेंट लाने की चीजें हैं। और इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें, अगर पसंद आए तो लाइक भी करें और चैनल में पहली बार है तो सपोर्ट करके सब्सक्राइब भी करें। ठीक है दोस्तों, तो शेयर करना ना भूले। अगर आप दोस्तों को अपने समझा सकते हैं जो बीकॉम कर रहा है, जिनने बीकॉम कर ली तो भैया आप तो फिर आप, आपको उसी में करना पड़ेगा। एक जिसने बीकॉम कर ली, मैं एग्जाम्पल बता, जिसने बीकॉम कर ली, ठीक है, और उसके साठ परसेंट नहीं बन रहे, उसके साठ परसेंट नहीं बन रहे, तो आपको मैं कहूंगा कि एक सीएमए इंटर क्लियर होने के बाद ना चार पेपर देने होते हैं इग्नू से। सीएमए इंटर क्लियर होने के बाद चार पेपर इग्नू से देने होते हैं। इसकी वीडियो मैंने डाली थी, बीकॉम एफएएसएस, बीकॉम का एक मैंने इग्नू के साथ एक एमओयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, उसमें चार पेपर देने होते हैं हमें और हमें बीकॉम की डिग्री मिल जाती है। तो वहां आपका एक स्कोर है, तो आप दूसरी बीकॉम उसी टाइम हमने बीकॉम करी, आपके साठ परसेंट नहीं आए, तो एक चांस है कि आप चार पेपर देकर बीकॉम की डिग्री ले लो, उसमें साठ परसेंट लाने की कोशिश करें। एक दूसरा चांस होता है जो कि बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, जब उनको पता चलता है ना कि यार यार साठ परसेंट लाना जरूरी था पर साठ परसेंट एक्चुअल में आई नहीं हमारे, अब क्या करें, तो वो इग्नू की मदद लेते हैं। सीएमए इंटर क्लियर होना चाहिए। सीएमए इंटर अगर आपका क्लियर है, इंटर मतलब आपका क्लियर है, फाइनल स्टूडेंट हो, इंटर क्लियर है, और आप बीकॉम के सिर्फ चार पेपर देने होंगे, बाकी एग्जेम्प्ट हो जाते हैं इग्नू से। बीकॉम के चार पेपर दे, बीकॉम की डिग्री मिल जाएगी, अगर उसमें साठ परसेंट आ गए तो वेल एंड गुड है। ये Criteria की वीडियो मैंने डाली हुई है। कोई भी प्रॉब्लम है कैंपस से रिलेटेड, मैं सारी वीडियो, बहुत सारी वीडियो लेकर आऊंगा कैंपस से रिलेटेड। पहले जो आपको नहीं पता वो मैं आपको पहले से बताऊंगा कि क्या-क्या होता है, क्या-क्या रहता है, ठीक है। पर ये एक वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट थी दोस्तों कि अगर आप बीकॉम या बीबीए कर रहे हैं तो कम से कम कैंपस में एलिजिबल होने के लिए साठ परसेंट नंबर आना जरूरी है। ऐसा जरूरी इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बहुत सारी कंपनी का minimum criteria, minimum eligibility criteria होता है इंटरव्यू देने का, साठ परसेंट आनी चाहिए। बहुत सारी कंपनीज, हर एक की नहीं बात कर रहा, बहुत सारी कंपनी का नहीं भी होता, वो ले लेती है फिर, ठीक है। सारी बातें हकीकत है दोस्तों, ये कोई ऐसा नहीं है कि मैं सीएमए को डाउन कर रहा हूं, ये कोई ऐसा नहीं है कि सीएमए को बढ़ा रहा हूं, जो एक्चुअल में है वो बता रहा हूं, कि जो कैंपस में होता है वो बता रहा हूं, ठीक है। अब ये आपको बुरा लगे या अच्छा लगे वो ठीक है कि भाई हम अगर साठ परसेंट नहीं आए तो हम, हम सीएमए करने का फायदा क्या है, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। सीएमए को जॉब मिलती है और थोड़ा टाइम लग जाएगा, कैंपस नहीं होता तो थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ हजार बच्चे अगर सीएमए बन रहे हैं ना तो कम से कम तीन सौ, बस 300 बच्चों का कैंपस होता है, उससे ज़्यादा कैंपस नहीं होता, क्योंकि हर एक बच्चे का कैंपस नहीं हो सकता। बाकी जो 700 बच्चे हैं वो क्या बेरोजगार बैठे हुए हैं? नहीं दोस्तों, वो भी अपनी पढ़ाई कहीं ना कहीं, वो भी अपनी जॉब कहीं ना कहीं कर ही रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई बेरोजगार बैठा होता है, प्रोफेशनल कोर्स से बेरोजगार कोई नहीं बैठेगा। हाँ, कैंपस में बेनिफिट ये होता है कि फ्रेशर से ही जॉब लग जाती है, नो एक्सपीरियंस आपको जॉब मिल जाएगी, ये बेनिफिट होता है कैंपस का, और कोई बेनिफिट नहीं है। ये मतलब सीएमए बनते ही आपको जॉब मिल जाती है कैंपस से। बाकी जिनको नहीं मिलती वो ढूंढते हैं फिर जॉब, वो पीएसयू में ट्राई करते हैं, public sector undertaking government company में ट्राई करते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी में ट्राई करते हैं, उनको मिलती है, पर थोड़ा टाइम लग जाता है, एक दो महीने, पर मिलती जरूर है। ठीक है, तो अगर आपको कैंपस से वीडियो और चाहिए, ऐसी रिलेटेड कैंपस से रिलेटेड चीजें चाहिए, तो आप जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके कोई भी प्रॉब्लम हो कैंपस से रिलेटेड आप मुझसे पूछे, उसके भी आप पर एक वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। Thank you, thank you very much.